Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग human anatomy and physiology का चैप्टर नंबर फाइव, लेक्चर नंबर फाइव है ना, blood group and its importance है ना। ये इस चैप्टर का आ, लास्ट लेक्चर होने वाला है, ठीक है ना। बाकी सारे टॉपिक हम लोग इसके कवर कर चुके हैं। तो blood group के बारे में हम सब लोग जानते हैं, A B O, A B जो blood group है हमारे में बड़ा फेमस है, और एक आर एच वाला blood group जो है वो कई टाइप के होते हैं, बहुत सारे एग्जिस्ट करते हैं, बट जो हमको कॉमनली पढ़ने हैं वो दो हैं, ठीक है। आप समझते हैं कि आखिर blood group का क्या चक्कर है, क्या सीन है। ओके, तो अगर हम बात करें यहां पर तो क्या कह रहा है, ब्लड टाइप, ठीक है ना, ब्लड टाइप कह लो या इसको हम कह सकते हैं also known as blood group. Blood type या blood group, कौन सा ब्लड का टाइप है, ए बी, आर एच वाला, या ब्लड का ग्रुप कौन सा है, <laughs> ए और B. Is a classification of blood. यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं, ब्लड को क्लासिफाई कर रहे हैं based on the presence and absence of antibodies and inherited antigenic substance. ये देखो बेटा, ये चीज मेन है, ठीक है ना। अभी हम समझेंगे जो blood group का मेन क्लासिफिकेशन है उसके ऊपर पाए जाने वाले एंटीजन और एंटीबॉडीज का सारा खेल है। तमाम एंटीजन एंटीबॉडीज हैं, बहुत सारे पाए जाते हैं उसके ऊपर, ठीक है ना। तो जो blood group का क्वेश्चन आया था कि blood group को जो हम लोग बनाते हैं किस आधार पर हम लोगों ने blood group बना रखे हैं। आ, जैसे कि मान लो हमने एबीओ बना रखा है, उसका बेस क्या है, उसका बेस है एंटीबॉडी एंड एंटीजन सब्सटेंस। अब ये क्या चीज है समझेंगे इसे अभी हम लोग। ऑन the कहां पाए जाते हैं, surface of red blood cell. अच्छा, एंटीबॉडी तो प्लाज्मा में होता है, एंटीजन जो होते हैं वो surface of red blood cell होते हैं। These antigens may be protein. अब ये एंटीजन जो होते हैं जो उसके सरफेस पे लगे होते हैं, मान लो ये हमारा आरबीसी है, इसके ऊपर क्या है, एंटीजन लगा होगा ये, ठीक है ना, इस टाइप से ये एंटीजन लगा होगा। ये जो एंटीजन है सारे एक ही शेप के होते हैं। ये जो एंटीजन होता है ये प्रोटीन का हो सकता है, कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, ग्लाइकोप्रोटीन्स हो सकते हैं, ग्लाइकोलिपिड्स हो सकते हैं, depending on the blood group system. हम लोगों ने जो blood group का सिस्टम है हमारे पास एबीओ है, आरएच है, है ना, बहुत सारे एंटीजन होते हैं इसके ऊपर, अलग अलग वैरायटी के होते हैं, और उन्हीं एंटीजन के आधार पर हम लोग ब्लड ग्रुपिंग का सिस्टम क्रिएट कर लेते हैं। तो देखे जरा यहां पर, अब blood group <coughs> सिस्टम की बात करें अगर, <coughs> sorry, depending on the type of antigen, antigen की कौन सी टाइप ले रहे हैं हम लोग, प्रेजेंट और absent on the membrane of RBC, various blood grouping systems are present. कई सारे blood group सिस्टम मौजूद हैं। There are more than thirty blood group system. अब तक तीस से ज्यादा blood group सिस्टम बन चुके हैं।
कुछ कॉमन की अगर मैं बात करूं, एबीओ बहुत फेमस है, पढ़ना भी है। रीएसएस आरएच blood group बहुत फेमस है, पढ़ना भी है, ये नहीं सुना होगा। MNS, Duffy blood group system, Lewis blood group system, P blood grouping system, ऐसे तमाम blood group सिस्टम है। ये कुछ कॉमन मैंने एग्जांपल दिए, हम लोगों के कोर्स में केवल ये दो हैं, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। तो blood group जो है अपने कोर्स में एबीओ है और आरएच है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है। अब blood group हम किस आधार पर बनाते हैं, एंटीजन, ठीक है। एंटीजन जो कि कहां मौजूद होते हैं, surface of RBC, surface of RBC. इस कौन सी एंटीजन के आधार, कौन सा एंटीजन ले रहे हैं उसी के आधार पर हम लोग ब्लड ग्रुपिंग को कर देते हैं। आओ अब थोड़ा सा इसको डिटेल में समझते हैं हम लोग। तो देखो बात को पकड़ते हैं। अब ये देखो डायग्राम से समझाने की कोशिश करता हूं मैं। ये blood group ए है, ये देख रहे हो, ये ये इसकी सरफेस पे ना एंटीजन लगे हुए हैं। कौन सा एंटीजन है? जो एंटीजन है, अगर एंटीजन ए है तो blood group भी ए हो जाएगा, अगर एंटीजन बी लगा हुआ है तो blood group भी बी हो जाएगा, एंटीजन दोनों लगे हुए हैं तो blood group भी ए बी हो जाएगा। कोई भी एंटीजन नहीं है तो जीरो। एक्चुअली पहले जीरो था ये, बाद में ओ हो गया ये, है ना, जीरो एंटीजन, कोई एंटीजन नहीं है तो बाद में ओ कर दिया गया। अब एक बात का ध्यान रखना, जो एंटीजन होता है उसके अपोजिट उस, उसके ब्लड, उस ब्लड में क्या पाया जाता है, एंटीबॉडी पाई जाती है। अगर एंटीजन ए है तो एंटीबॉडी ए नहीं होगा, otherwise antibody A anti A को खा डालेगी, मार डालेगी। बात समझना, एंटीबॉडी जो होती है और एंटीजन, अगर मान लो एंटीजन ए है और एंटीबॉडी बी है, इन दोनों को अगर मिला दिया, सॉरी एंटी एंटीबॉडी भी ए कर लेते हैं, एंटीबॉडी पता है ना जो डिजीज को मारती है, तो अगर एंटीजन ए है, एंटीजन ए को एंटी, एंटीबॉडी ए के साथ रख दिया तो एंटीबॉडी इस एंटीजन को मार डालेगी, दोनों एक साथ नहीं रह सकते। इसीलिए ध्यान रखना, एंटीजन ए और एंटी ए, एंटी मतलब एंटीबॉडी, ये दोनों एक साथ नहीं हो सकते हैं। अब बहुत ध्यान से समझो, ठीक है, कंफ्यूजन क्रिएट होगी यहां पर, बात को समझना। ग्रुप ए, इसके पास क्या एंटीजन ए है और एंटीबॉडी बी है। अब बात को समझो, ये मान लो एक ब्लड वेसल है, ठीक है, क्या है ये ब्लड वेसल, इसके अंदर blood group ए पाया जाता है। blood group ए का मतलब यहां पर क्या हो गया, एंटीजन ए मौजूद है और एंटीबॉडी बी। ये एंटीबॉडी बी किसको मारेगी, एंटीजन बी को मारेगी। अगर अब तुमने यहां पर गलती से, गलती से क्या दे दिया, बी वाला दे दिया, तो बी के सरफेस पे क्या लगे हुए हैं, एंटीजन बी है। जैसे ये एंटीजन बी यहां आएगा, एंटीजन बी यहां आया, ये जो एंटीबॉडी बी है ये इस एंटीजन को मार डालेगी, ठीक है। तो जो एंटीजन होता है एंटीबॉडी उसका उल्टा होता है, ये बात ध्यान रखेंगे। और एंटीजन के हिसाब से ही blood group होता है, जो एंटीजन होगा वही blood group होगा। क्लियर है? ये बात समझ में आ गई है? क्लियर? थोड़ा सा अगर डाउट लगता है तो वापस से वीडियो को पॉज करके, अ, बैक करें और फिर वापस देखें। आगे आते हैं, क्या कह रहा है अब ये, the ABO blood group, the ABO blood group system involves two antigens and two antibody, है ना। हमने देखा यहां पर इस blood group में दो एंटीजन है और दो एंटीबॉडी है, एक एंटीजन ए, एक एंटीजन बी, एक एंटीबॉडी ए, एक एंटीबॉडी बी। तो ध्यान रखेंगे इसमें क्या है, दो एंटीजन दो एंटीबॉडी है। द टू एंटीजेंस, एंटीजेंस का एक और नाम है, ध्यान रखना, एग्लिटिनोजेन। जेन है, जेन से जेन याद रखना, एग्लिटी, agglutinogen are antigen A and antigen B, ये दो एंटीजन पाए जाते हैं। द टू एंटीबॉडीज, एंटीबॉडीज को हम लोग कहते हैं एग्लूटिनिन्स। क्या कहते हैं? Agglutinins are antibody A and antibody B, ठीक है ना। ये क्या हो गए, दो एग्लूटिनिन्स हो गए या एंटीबॉडी हो गए। The antigens are present on the red blood cells and the antibody in the serum. ध्यान रखना, एंटीजन, एंटीजन कहां मौजूद है? सेल के सरफेस पे, और जो एंटीबॉडीज हैं ये कहां मौजूद हैं? प्लाज्मा में, सीरम में। क्लियर है? रिगार्डिंग द एंटीजन प्रॉपर्टी, अब एंटीजन की प्रॉपर्टी को देखते हुए of the blood all human beings can be classified into four groups, है ना। एंटी, एंटीजन की प्रॉपर्टी को देखते हुए चार ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं। विद एंटीजन ए उसको हम ग्रुप ए बोल देते हैं, जिसके पास एंटीजन बी है उसे हम ग्रुप बी बोल देते हैं। मैंने क्या कहा, एंटीजन के हिसाब से एबीसीडी मतलब एबीओ नाम पड़ा हुआ है। Those with both antigen A and B group A B and those with neither antigen are O. जिसके पास कोई भी नहीं है उसको हम ओ बोल देते हैं। अब एंटीजन ए है तो एंटीबॉडी बी होगी, उल्टा होता है। एंटीजन बी है तो एंटीबॉडी ए होगा। एंटीजन ए बी है with neither antibody nor A nor B, क्योंकि कोई भी एंटीबॉडी हुआ तो दूसरे वाले को मार देगा वो। अब antigen null group zero with antibody A and B, इसके पास एंटीबॉडी दोनों होती हैं, कोई भी एंटीजन नहीं है इसीलिए दोनों एंटीबॉडी ये रख सकता है। ये बात समझ में आ रही है? तो ये तो हो गया अपना एबीओ blood group के बारे में कुछ बातें, थोड़ी और बातें देख लें। There is an agglutination reaction, agglutination ध्यान रखना, जब कभी ये ब्लड टेस्ट करते हैं तो हम लोग ना ड्रॉप डाल के देखते हैं, जैसे ही दो अपोजिट ए और बी आपस में मिलेंगे तो फटता सा है, जैसे नहीं कोई चीज दूध फटता सा है, तो उसको हम एग्लूटिनेशन रिएक्शन कहते हैं, यानी कि एग्लूटिनोजेन और एग्लूटिनिन के बीच में जो रिएक्शन होगा उसे एग्लूटिनेशन रिएक्शन कहा जाता है।
Between similar antigen and antibodies. एक जैसा एंटीजन, अगर ए एंटीजन और ए एंटीबॉडी होगी तो इनके बीच में क्या हो जाएगा, एग्लूटिनेशन रिएक्शन। क्वेश्चन आ सकता है, बताओ, ए ए ए बी ये एंटीजन है और ये एंटीबॉडी है, ठीक है। अब यहां दे देगा बी ए, और बताओ, पूछेगा बताओ इन तीनों में से किसके बीच में एग्लूटिनेशन रिएक्शन होगा, तो जो सेम वाली कंडीशन है ये वाली, इसके बीच में होगा, यानी कि ये आपस में क्या कर जाएंगे, रिएक्ट कर जाएंगे, है ना, एंटीजन ए और एंटीबॉडी ए, ठीक है, यानी कि दो उल्टे blood group ए और बी आपस में मिक्स नहीं हो सकते हैं। बात समझ में आ रही है? कंफ्यूज करके फिर से <laughs> ठीक है, बता देता हूं मैं। ये एंटीजन ए है ना, तो इसके पास एंटीबॉडी बी है, तो इसके अंदर ये वाला कॉन्सेप्ट ध्यान रखना, ये वाला, ठीक है ना, यानी कि अगर मैं इसके अंदर बी को डालूंगा तो एंटीबॉडी बी है तो एंटीजन भी क्या आ जाएगा, बी, दोनों सेम हो गए एंटीबॉडी एंटीजन, तभी तो रिएक्शन करेगा, ठीक है ना, ठीक है। अब आगे आते हैं, for example antigen A agglutinates antibody A, same same वाले एग्लूटिनेट कर जाएंगे, and antigen B agglutinates antigen antibody B. दस ट्रांसफ्यूजन, ट्रांसफ्यूजन मतलब ब्लड का एक, अ, इंसान से दूसरे इंसान में डालना, कैन बी कंसीडर्ड सेफ, इसको सेफ माना जाता है as long as the serum of the recipient does not contain antibody for the blood cell antigen of the donor. यानी कि जो एंटीजन है वही एंटीबॉडी अगर होगा तो सेफ नहीं है, अगर वो एंटीबॉडी नहीं होगा तो सेफ है। The ABO system is the most important blood group system in human blood transfusion. सबसे ज्यादा हम लोग इसी को देख करके अपना काम करते हैं ना, मैंने कहा ना बहुत सारे हैं लेकिन एबीओ सबसे कॉमन है, सबसे सेफ माना जाता है, ठीक है। The associated anti A and anti B antibodies are usually immunoglobulin M, IgM होता है, एब्रीवेटेड आईजीएम एंटीबॉडी। जो एंटीबॉडीज होती हैं वो कौन सी होती हैं, आईजीएम होती हैं। इसके अंदर कौन सी एंटीबॉडीज पाई जाती हैं, आईजीएम बोलते हैं उसको। क्लियर है, इम्यूनोग्लोबुलिन एम, ठीक है। पूछ देगा कि कौन सी एंटीबॉडी, क्योंकि अभी हम देखेंगे आरएच वाले में दूसरी पाई जाएगी। इट हैज बीन हाइपोथेसाइज्ड, ये ऐसा माना जाता है that ABO IgM antibodies are produced in the first year of life by sensitization to environmental substance. होता क्या है, एंटीजन तो बच्चे के पास होता है पहले से, समझे बात को, बच्चा पैदा हुआ, चाइल्ड, ये रहा चाइल्ड, ठीक है, आंखें बना ले, ये नाक बना ले, हंसता हुआ चाइल्ड दुनिया में आ गया, ठीक है। इसके अंदर मान लो ए blood group का है, ये किसका है, ए blood group का, तो इसके अंदर एंटीजन एंटीजन ए पहले से है, शुरुआत से है, क्लियर है, बट एंटीबॉडी ये लाइफ में उसके पैदा होने के बाद आती हैं। जो एंटीबॉडी है वो पैदा होने के एंटीबॉडी इसके अंदर क्या आएंगी, बी आएंगी। वो समय के साथ कई सारी मतलब है ना बैक्टीरिया वायरस से टक-, टकराता है, उसके बाद फिर इसके अंदर एंटीबॉडी बी बनना स्टार्ट होती है। क्लियर है? तो यही बात वो कह रहा है। ये माना जाता है एबीओ में IgM antibodies are produce in the first year of life by sensitization to environment substance. Environment substance मतलब हमारा खाना पीना हर एक चीज आती है, such as food, bacteria and viruses. Although blood group compatibility rules are applied to newborn and infants as a matter of practice. हम लोग न्यूबॉर्न और इन्फेंट्स में blood group का रूल लगाते हैं प्रैक्टिस करने के लिए, बट उनमें एंटीबॉडीज थोड़ा देर में आती हैं। The original terminology used by Karl Landsteiner, ये नाम याद रखेंगे, जिन साइंटिस्ट ने एबीओ blood group दिया था, कौन थे? कार्ल लैंडस्टीनर, 1901 में दिया था। फॉर द क्लासिफिकेशन वाज एबीसी, इन्होंने केवल एबीसी किया था क्योंकि आखिरी वाला क्या था, जीरो था। लेटर पब्लिकेशन जो सी था, सॉरी इन्होंने एबीसी कर दिया था, सी को बाद में ओ किया गया और ओ को कई बार जीरो पड़ा गया, नल कर दिया गया इन अदर लैंग्वेज। तो अब ये अल्टीमेटली क्या हो गया, वर्ल्ड फेमस हो गया है एबीओ ब्लड ग्रुपिंग। क्लियर है बातें, समझ में आ गई? एबीओ ब्लड ग्रुपिंग क्या होती है, किसने दिया था, कैसे कैसे, कौन सी एंटीबॉडी रहती है यहां पर, ठीक है। अब RH blood grouping again very important. RH blood grouping क्या है? द आरएच सिस्टम या आरएच मीनिंग रेहिसियस है ना, रेहिसियस एक मंकी है, उसी के आधार पर उसी में खोजा गया था, तो वहीं से हम इसे आरएच बोल देते हैं। Is the second most significant blood group system, दूसरा तरीका ये है, ठीक है, in the human blood transfusion with currently 50 antigen, है ना, हमने जो है इसके लगभग 50 एंटीजन खोजे हुए हैं। The most significant RH antigen is D antigen, इसके अंदर एंटीजन कौन सा है, डी। वहां पे एंटीजन ए और एंटीजन बी थे, तो यहां याद रखेंगे आरएच के अंदर जो एंटीजन हम मान के चल रहे हैं जिसका नाम दिया है वो डी एंटीजन है, because it is the most likely to provoke in immune system. तो डी है ना, 50 से ज्यादा एंटीजन खोजे आरएच के अंदर, बट डी वाला जो है वो इम्यून सिस्टम को प्रोवोक कर देता है, जगा देता है, भड़का देगा कि हम आए मार डालो या मर जाओ, ठीक है। System response of the 5 main RH antigen, 5 जो मेन थे उसमें डी सबसे ज्यादा क्या है वो प्रोवोक करता है। अगर डी वाला चला गया एंटीजन बॉडी के अंदर तो दूसरे के अंदर क्या करेगा, इम्यून सिस्टम को जगा देगा। It is common for D negative individual for, uh, not to have any anti D. अब देखो यहां पे फिर से वही बात आ गई, एंटी डी, आईजीजी और आईजीएम। अब इसके अंदर जो ये, अच्छा ये आईजीएम कहां था, एबीओ में, और आईजीजी कहां पाया जाता है, ये इस वाले में, आरएच वाले में। इनकी जो एंटीबॉडी है वो कौन सी होती है, इम्यूनोग्लोबुलिन जी होती है। तो क्या कह रहा है, it is common for D negative. अब डी नेगेटिव से क्या मतलब है, समझो बात को, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा यहां कर लेते हैं। अब देखो यहां पर क्या हुआ, हमने एक और चीज पाई गई कि जिसके पास जो आरएच पॉजिटिव होगा यानी कि उसके पास एंटीजन है, और एक होगा आर एच नेगेटिव, उसके पास एंटीजन नहीं है, यानी कि आर एच पॉजिटिव के पास डी एंटीजन है, ठीक है, इसके पास डी एंटीजन नहीं है। क्लियर है बात? बात समझ में आ गई? अब जो बार बार यहां पे देखो, मैं बता दूं, मैं एंटीजन हम पूरा लिखते हैं, एंटीबॉडी के लिए एंटी एंटी लिखते हैं, एंटीबॉडी के लिए एंटी एंटी लिखते हैं, बार बार नहीं बताऊंगा अब मैं, ठीक है, एंटी नहीं एंटी, ठीक है, हाँ तो लोग कह रहे हो एंटी एंटी, आ जाओ इधर पे देखते हैं फटाफट। तो क्या कह रहा है, it is common for D negative individual not to have any antibody. जो डी नेगेटिव है इनके अंदर कोई भी नो एंटीबॉडी, कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती है। बात समझ में आई? ठीक है, अच्छी बात, आगे आते हैं। Because anti D antibodies are not usually produced by sensitization against environment, क्योंकि जैसे कि हमारी आईजीएम बन गई थी ना कि बच्चे ने खाया पिया ना, बच्चा एक साल का उसके अंदर एंटीबॉडी बन जाती है, ये ऐसा नहीं है कि उस खाने पीने से या बैक्टीरिया वायरस इन्फेक्शन से एंटीबॉडी नहीं बनती है। However D negative individual can produce IgG anti D, IgG antibody, ठीक है, bodies following a sensitization event possibly feto maternal. अभी फीटो मैटरनल से क्या मतलब है, कहानी समझाता हूं मैं अभी। कह रहा है आईजीजी एंटीबॉडी बन सकती है, यानी कि बात को समझना, अगर किसी वजह से, देखो आर के पास एंटीजन है, अब चलो समझते हैं बात को, एक इंसान ये है, एक इंसान ये है, ये मान लेते हैं आर एच पॉजिटिव है, ये मान लेते हैं आर एच नेगेटिव है। अब इसके अंदर कुछ था ही नहीं, इसके पास एंटीजन था। हुआ क्या, ब्लड को जब हमने ट्रांसफ्यूज किया, हमने ध्यान नहीं दिया और आर एच पॉजिटिव ब्लड हमने कहां डाल दिया, आर एच नेगेटिव में। तो होता क्या है, ये जो ब्लड डाला है, ब्लड की लाइफ कितनी होती है, 120 दिन की होती है। तो अब ये जो 120 दिन लगेंगे, उसके बाद ये वाला ब्लड मर जाएगा, नया ब्लड बनेगा। तो जो आर एच नेगेटिव है ये क्या बना लेता है, ये एंटीबॉडी बनाएगा। क्या बनाएगा, एंटीबॉडी बना लेगा। किसके खिलाफ, इस आर एच के खिलाफ, इस डी एंटीजन के खिलाफ एंटीबॉडी, यानी कि एंटी डी बना लेगा। अब हुआ क्या है, ये एंटी डी बनने में लगभग तीन महीने, 120 दिन है तो 120 दिन का टाइम लगभग लग जाता है। तो पहली बार जब ब्लड ट्रांसफ्यूज हुआ, ये बंदा बच गया। अब गलती से हुआ क्या, उसने दोबारा कुछ दिक्कत हो तो फिर से यही डाला, अगर अब एंटी डी मौजूद है, अब मार काट कर देंगे इसका वो। अब अगर ये आए यहां पर, तो यहां पहले से अब एंटी डी मौजूद है, तो किसी वजह से, अच्छा यहां पर क्या लिखा हुआ था, फीटोमेटल। फीटोमेटल की बात करूंगा मैं अभी डिटेल में, फीटोमेटल क्या होता है। ये फिलहाल वाला केस हो गया कि हमने ब्लड को क्या किया, ट्रांसफ्यूज किया एक से दूसरे में। तो शुरुआत में तो नॉर्मल रहा, कोई दिक्कत नहीं आई, लेकिन जब तक इसकी लाइफ कितनी थी मैंने बताया ब्लड की 120 दिन की थी, ब्लड चला गया, लेकिन एंटी डी इसके अंदर बन गई, इसकी बॉडी में अब एंटी डी आ चुकी है।
ठीक है, अब एंटी डी आ चुकी है। अब कभी भविष्य में अगर आर एच पॉजिटिव आया, आर एच नेगेटिव आएगा तो कोई दिक्कत नहीं, अब अगर आर एच पॉजिटिव कभी आया इसके अंदर तो फिर मारकाट चालू हो जाएगी। अब समझते हैं फीटोमैटर्नल को मैं यहां पे एक साथ डिस्कस करूंगा, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटलिस को। ठीक है, तो यहां पे होता क्या फीटोमैटर्नल में, फीटस से प्रेग्नेंट वुमेन, प्रेगनेंसी के टाइम पे होता क्या है, ब्लड जो है चला जाता है। यानी कि यहां पर हम बात को समझे क्या है, थोड़ा सा डायग्राम बनाऊंगा, हंसना मत। ये मान लो मदर है, ठीक है, दिस इज मदर, ठीक है, और इसके वॉम्ब में एक बेबी है, यहां पर क्या है, बेबी है। This mother is R H negative, this baby is R H positive. तो जब डिलीवरी होती है, डिलीवरी के टाइम पे जो आर एच, इस बेबी का जो ब्लड है वो मदर के अंदर चला जाता है कई बार थोड़ा सा। मदर के अंदर फिर क्या बन जाती है, एंटी डी बन जाती है। अब जब दूसरा बेबी अगर आर एच पॉजिटिव हुआ, इन मदर के अंदर आया, तो ये एंटी डी उस बच्चे को बहुत बुरा नुकसान पहुंचाती है। अभी डिस्कस करेंगे उसके बारे में। यही है फीटोमैटर्नल, फीटस मदर से, मदर से, अ, बच्चे से कहां गया, मदर में गया। अभी इसके बारे में बात करेंगे हम लोग, आओ देखते हैं। ठीक है, तो वही वाला सारा कॉन्सेप्ट समझा रखा है। अब R H disease can develop in these cases. R H negative blood type are much less common in Asian people. ठीक है, ये कहां कहां पाया जाता है, they are in European population 15% है। द प्रेजेंस और absence of R H D antigen is significantly by signified by plus और माइनस। तो आर एच पॉजिटिव जो एंटीजन है उसको हम प्लस और माइनस से दिखा देते हैं। So that for example A minus group is ABO type A and does not have the R H D, R H D antigen. A negative का मतलब क्या हो गया, एबीओ में वो ए टाइप का है और उसके पास आर एच एंटीजन डी नहीं है। ठीक है, स्पेशल केस आर एच इनकॉम्पेटिबिलिटी का एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस। अब ये वाला केस डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पर, यही वाला जो था। अब देखो हुआ क्या, यहाँ पर क्या होता है, आजकल बड़ा देखा जाता है, आजकल शादी ब्याह में भी आ, ये चीज देखी जा रही है, आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव। ठीक है, ध्यान रखें इस चीज का। मान लो एक मेल है, फीमेल है, दोनों की शादी होती है, ये आर एच पॉजिटिव था और ये आर एच नेगेटिव थी। अब हुआ क्या, जब फीमेल थी वही वाली कहानी आ गई। अब फीमेल के अंदर अगर बच्चा आर एच नेगेटिव होता तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वही वाली कहानी आई। कहानी क्या थी, फिर से वही डायग्राम बना दूं मैं मदर वाला, ठीक है, तो ओके ठीक है। तो ये मदर कैसी है, आर एच नेगेटिव। मेल क्या था, आर एच पॉजिटिव, बच्चा आया यहां पर, वो बेबी कैसा हुआ, आर एच पॉजिटिव। आ, पहले बच्चा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यहां पर कोई दिक्कत नहीं, कोई इशू नहीं है। अब देखो होता क्या है, जब डिलीवरी हुई, जब डिलीवरी हुई तो जो अम्बिलिकल कॉर्ड होती है काटी जाती है प्लेसेंटा, तो वहां से कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता ही होता है, बच्चे से थोड़ा सा खून मां के अंदर चला जाता है ब्लड, और उस ब्लड में क्या मौजूद है, आर एच पॉजिटिव। अब जो मदर है उसके अंदर एंटी डी, अब जो मदर है यहां पर, ठीक है, फर्स्ट डिलीवरी हो गई, ये फर्स्ट डिलीवरी, फर्स्ट डिलीवरी हो गई। अब मदर के अंदर क्या मौजूद है, मदर तो खुद आर एच नेगेटिव है ही, लेकिन यहां पर एंटीबॉडी डी मौजूद है मदर के अंदर, एंटीबॉडी डी। अब अगर मान लो दोबारा में इन कपल ने बच्चा करने, बच्चा चाहा और बच्चा होता है, और ये बच्चा इस बार फिर से आर एच पॉजिटिव रहा अगर, तो देखो यहां पे दिक्कत फंस जाती है। ये एंटी डी की खासियत होती है कि ये जो एंटीबॉडी डी होती है ये प्लेसेंटा का क्रॉस करके बच्चे के पास पहुंच जाती हैं। अच्छा, जो एंटीबॉडी मान लो जो blood group उसकी बात करें, मान लो जैसे कि पहले वाला कि मान लो मदर ए है और बच्चा बी है, तो इसकी जो एंटी बी होती है ना, एंटीबॉडी बी या एंटीबॉडी ए, उन, उनके अंदर प्लेसेंटा को क्रॉस करके बच्चे के पास जाने की क्षमता नहीं होती, वो प्लेसेंटा के बैरियर को पार नहीं कर पाते, लेकिन ये पार कर जाते हैं। ये जब पार कर जाएंगे तो बच्चे के बॉडी में चला जाएगा, बच्चे का जो ब्लड होता है उसको क्या करते हैं, किल करना, एक तरह से रिएक्शन स्टार्ट होता है एग्लूटिनेशन वाला, और बच्चे का ब्लड कम होना स्टार्ट हो जाता है, बच्चे का अनीमिक हो जाता है, या बच्चा कई बार मर भी सकता है। और उसी कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटलिसिस, फिटलिस, ठीक है ना। ये वाला केस मतलब पहला बच्चा सेफ है लेकिन दूसरे बच्चे में दिक्कत आ जाती है। क्लियर है बातें? तो R H positive negative case समझ के रखेंगे, यहां पर डी वाली बात थी तो ये थोड़ा सा हमको समझना था आर एच पॉजिटिव में, बात बाकी सब कुछ सिंपल है, हम लोग पहले से जानते हैं, ठीक है। अब मेन चीज तो पढ़ ही लें, हेडिंग तो हमारे पास यही थी, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन ऊपर से आते हैं, ठीक है ना। हेडिंग हमारे पास क्या थी, importance of blood group. तो क्या इंपॉर्टेंस है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन, हमको जब ब्लड चढ़ाना है तो देखना पड़ता है कि कौन से blood group का पेशेंट है। In preventing haemolytic disease, R H incompatibility देखनी पड़ती है, अदरवाइज फिर दिक्कत हो जाएगी। In paternity dispute, paternity dispute होते हैं ना, कौन बच्चा है, कई बार ऐसा होता है कि वो क्लेम करता है कि वो मेरे फादर है, वो मेरे फादर नहीं है। मेडिको लीगल केसेस, बहुत सारे केसेस हो जाते हैं मेडिको लीगल वाले, ब्लड की जरूरत पड़ती है। In knowing the susceptibility of disease, ठीक है ना, blood group ओ वालों को डिओडेनल कैंसर होने के चांस ज्यादा है, blood group ए वाले को कार्सिनोमा ऑफ स्टमक, पैंक्रियास और सलिवरी ग्लैंड्स वाले डिजीज होने की कंडीशन ज्यादा है। तो कौन सा blood group आपको है तो उनमें कुछ डिजीज होने की संभावनाएं ज्यादा होती हैं। What kind of diet suit, uh, suit you, कई बार ऐसा होता है हम खा रहे हैं और खाना हमको लग नहीं रहा, तो हमको देखना पड़ता है कि हमारा ब्लड कैसा है, किस टाइप का ब्लड है हमारा, तो कौन सी डाइट हमको सूट करेगी। What kind of health issues you may face, हर एक टाइप के blood group की कुछ खास हेल्थ इश्यूज होते हैं जो लाइफ में आगे जाके उन्हीं वाले पर्टिकुलर blood group वालों को होता है, दूसरे को नहीं होगा। What kind of workout suits you, किस टाइप का वर्कआउट आपको सूट करेगा, वर्कआउट मतलब समझ रहे हो ना, कई बार ऐसा होता है यार, एक ही जगह पर चार लोग काम कर रहे हैं, एक तो बड़े मजे से काम कर रहा है, दो एक को बड़ी दिक्कत हो जाती है, तो उसका ब्लड कुछ ऐसा है कि वो उस माहौल में काम नहीं कर पा रहा है। To identify criminals, immunology, genetics और एंथ्रोपोलॉजी स्टडीज, इन सब की स्टडी में भी हमको blood group की जरूरत पड़ती है। तो इंपॉर्टेंस ईजी है, हम लोग याद कर सकते हैं, कुछ बहुत ज्यादा नहीं था। और ये आ गया अपना mind nurture ऐप के बारे में कुछ बातें जो तुम लोग सब लोग जानते हो, और जो लोग नहीं जानते हैं वो लोग जान लें, ठीक है, कि ऐप अवेलेबल है पढ़ाई करने के लिए। अगर अलग से ऐप लेना चाहते हो, ये सारी फैसिलिटीज मिलती हैं। प्लस ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है, किसी टाइप की प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल जरूर कर लें, बिना हिचके बिना झिझके, ठीक है ना। और आखिरी में हाँ, पढ़ना है और रिवीजन करना है, बिना रिवीजन के सारी पढ़ाई बेकार हो जाएगी। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.